प्रथम वर्ष सत्रीय कार्य, प्रश्न पत्र प्रथम चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप सत्रीय कार्य दिया जा रहा है आपको। दस नंबर का अंतरांकन प्रोसेस है। इसमें एक बात का आपको ध्यान रखना है, जो मैंने आपको नोट के संदर्भ में बताया है कि एक से सौ तक के सभी प्रशिक्षणार्थियों को दस दस के समूह में सत्रीय कार्य दिया जा रहा है, जो आपको कार्य करने में मौलिकता प्रदान करेगा। सत्रीय कार्य के दो भाग हैं। पृथक भाग में केस स्टडी है। केस स्टडी को व्यक्तिश अध्ययन विधि या एकल अध्ययन विधि भी कहा जाता है। भाग दो में बाल मजदूरी, यौन शोषण, निर्धनता, अपचारी बालक आदि पर मीडिया, दो तरह के मीडिया की बात कर रहे हैं हम यहाँ पर, इलेक्ट्रिक मीडिया और प्रिंट मीडिया। ये बार बार जो ये मीडिया है इसको हाईलाइट करता है, प्रकाशित करता है, ये कुछ ज्वलंत मुद्दे हैं, उस पर आपको अपना एक आलेख लिखना है। अब देखिए कौन कौन से टॉपिक पर आपको केस स्टडी करनी है। मैं केस स्टडी का आपको थोड़ा सा बता देती हूँ कि केस स्टडी की अगर आप थ्योरी देखना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल पर पहले केस स्टडी के चार वीडियो डले हुए हैं, एक बार आप उनको देख लें जिससे आपको समझ में आ जाए कि केस स्टडी क्यों ज़रूरी है। मैं एक वाक्य से आपको इसका महत्व बताती हूँ। क्लिनिकल साइकोलॉजी में केस स्टडी को उसकी आत्मा माना गया है, मतलब क्लिनिकल साइकोलॉजी केस स्टडी को उसकी आत्मा मानती है। अब आप इससे इसकी इम्पोर्टेंस समझ सकते हैं। चलिए बात करते हैं सत्रीय कार्य की। रजिस्टर क्रमांक के अनुसार सत्रीय कार्य भाग वन, मतलब केस स्टडी पर हम बात कर रहे हैं। ऐसे कौन से वाले टॉपिक हैं जिन पर आपको केस स्टडी करनी है? तो रजिस्टर क्रमांक के अनुसार एक नंबर से लेकर दस तक का जो विद्यार्थी है या प्रशिक्षणार्थी है वो गृह कार्य नहीं करने वाले बाले बालक पर केस स्टडी करेगा। ग्यारह से बीस वाला जो बालक है जिनका नाम आया हुआ है रजिस्टर में, हम रजिस्टर क्रमांक की बात कर रहे हैं यहाँ पर, चोरी करने वाले बालक, ये प्रॉब्लमेटिक चाइल्ड है, उस पर आपको केस स्टडी करनी है। इक्कीस से तीस वाला जो रजिस्टर क्रमांक वाले प्रशिक्षणार्थी हैं वो झूठ बोलने वाले जो बालक होते हैं उन पर केस स्टडी करेंगे। फिर इकतीस से लेकर चालीस तक में हकलाने वाला जो बालक है, जो हकला के बोलता है, उस पर आपको केस स्टडी करनी है। फिर इक्यावन से लेकर साठ तक में है कुसमायोजित, जिसे माल एडजस्टमेंट कहा जाता है, बच्चा कुसमायोजित है, अपने आप को एडजस्ट नहीं कर पाता है, उस पर आपको केस स्टडी करनी है। सिक्सटी वन से लेकर सेवेंटी तक जो रजिस्टर क्रमांक में जिन प्रशिक्षणार्थियों के नाम आते हैं उनको गिफ्टेड चिल्ड्रन पर या गिफ्टेड चाइल्ड पर काम करना है, जिसको हमने बोला है प्रतिभाशाली बालक का अध्ययन। फिर इकहत्तर से लेकर अस्सी तक की हम बात करते हैं रजिस्टर क्रमांक की, उसमें मंदबुद्धि जो बालक होता है उस पर हम बात करेंगे केस स्टडी को लेकर। और इक्यासी से लेकर नब्बे तक अंतर्मुखी युग का एक वर्गीकरण है, जिसमें टाइप ऑफ़ पर्सनैलिटी दिया हुआ है। टाइप ऑफ़ पर्सनैलिटी है ये इंट्रोवर्ट पर्सन है तो आपको ऐसा कोई बालक ढूंढना है जो अंतर्मुखी हो और उस बालक पर आपको केस स्टडी टूल लगाना है। फिर आप देखेंगे यहाँ पर 81 से लेकर 91 तक विकलांग बालक है। विकलांग है, दिव्यांग है, निर्योग्यता है, वियोग्यता वाला बालक है, जिसको कम सुनाई देता है, जिसकी आईसाइट खराब है, जिसके पाँव में कोई चोट लगने की वजह से हो गया है या जन्मजात विकलांग है, ऐसे बालक को आपको केस स्टडी का विषय बनाना है। अब आ गए हम इस रजिस्टर के अंतिम क्रमांक पर। 91 से लेकर 100 तक आक्रामक व्यवहार वाले, एग्रेसिव बिहेवियर वाले, हिंसक प्रवृत्ति वाले बालक जो छोटी छोटी बातों में गुस्सा करते हैं, हिंसक हो जाते हैं, ऐसे। तो ये हमने कुछ टॉपिक बताए हैं आपको जिस पर आपको अपना सक्रिय कार्य करना है।